Secured and wealthier tomorrow के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे।
दोस्तों, ये हम सभी के लिए गर्व की बात है कि हमारी इंडियन क्रिकेट टीम के महान बैट्समैन विराट कोहली ने अपने वनडे इंटरनेशनल करियर में 10,000 रन सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिए हैं। और दोस्तों, मजेदार बात यह है कि पिछले कुछ सालों में विराट कोहली के परफॉर्मेंस की तरह ही Mutual Fund SIP ने भी परफॉर्म किया है, जिन कारणों की वजह से विराट कोहली ने अपने ये कीमती 10,000 रन बनाए हैं। ठीक उसी तरह से पिछले कुछ सालों में काफी सारे म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स ने SIP के थ्रू अपने लिए बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट करी है। आज की इस वीडियो से हम विराट कोहली की इस सक्सेस स्टोरी से सीखेंगे कि किस तरह से SIP mutual fund से हम भी हमारे लिए लंबे समय में एक अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। और आज इस वीडियो के अंत में आप सभी को मिलने वाला है JHILS की तरफ से एक बहुत बड़ा दिवाली गिफ्ट। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, वनडे इंटरनेशनल मैचेस में अगर हम विराट कोहली के परफॉर्मेंस की बात करें तो विराट कोहली ने वनडे इंटरनेशनल मैचेस में डेब्यू किया था साल 2008 के अंदर, जिस साल में उन्होंने बनाए थे 159 रन्स। उसके बाद में साल 2009 के अंदर 325 रन्स, साल 2010 के अंदर 995 रन्स, साल 2011 के अंदर 1381 रन्स, साल 2012 के अंदर 1026 रन्स, साल 2013 के अंदर 1268 रन्स, साल 2014 के अंदर 1054 रन्स, साल 2015 के अंदर 623 रन्स, साल 2016 के अंदर 739 रन्स, साल 2017 के अंदर 1460 रन्स और अभी तक साल 2018 के अंदर Virat Kohli total 982 runs ODI matches में बना चुके हैं। दोस्तों, इन सारे रन्स के टोटल के साथ विराट कोहली के बन चुके हैं पूरे 10,000 रन्स। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि इन 10,000 रन्स को अचीव करने में विराट कोहली को लग गए पूरे 10 साल। दोस्तों, यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि विराट कोहली ने हमेशा हर साल अच्छे रन ही स्कोर नहीं किए हैं। कुछ सालों में उन्होंने 4 डिजिट्स में तो कुछ सालों में 3 डिजिट्स में भी रन्स बनाए हैं, यानी कि उनके 10 साल के परफॉर्मेंस के अंदर काफी अप्स एंड डाउन्स देखने को मिले हैं। लेकिन इस 10 साल के लंबे सफर के बाद में उन्होंने जो हासिल किया है ये बहुत ही जबरदस्त है, जिस पर हम सभी भारतीयों को गर्व महसूस हो रहा है। और दोस्तों, ठीक इसी तरह पिछले 10 सालों में हमारी Mutual Fund SIP ने भी विराट कोहली की तरह ही परफॉर्मेंस दिया है। आज हम बात करेंगे पिछले 10 साल के मल्टी कैप फंड्स के एवरेज SIP performance के बारे में। दोस्तों, पिछले 10 साल में मल्टी कैप फंड्स में मंथली 10,000 रुपए के SIP पर परफॉर्मेंस कुछ इस तरह से देखने को मिला है। आज से एक साल पहले अगर किसी ने SIP शुरू की होती तो उसके इन्वेस्ट किए हुए 1,20,000 रुपए पे 3.42% रिटर्न के हिसाब से आज उसकी वैल्यू हो चुकी होती 1,22,223 रुपए। इसी तरह अगर आज से 2 साल पहले किसी ने 10,000 रुपए की मंथली SIP start की होती तो उसके इन्वेस्ट किए हुए 2,40,000 रुपए की 5.50% CAGR return के हिसाब से वैल्यू हो चुकी होती 2,53,000 रुपए।
3 साल में 3,60,000 रुपए की 8.40% रिटर्न के साथ वैल्यू हो चुकी होती तकरीबन 4,10,000 रुपए। पिछले 5 साल में इन्वेस्ट किए हुए 6 लाख रुपए की वैल्यू 11.59% के हिसाब से हो चुकी होती तकरीबन 8 लाख रुपए। और दोस्तों पिछले 10 साल के मल्टी कैप फंड्स के एवरेज SIP performance के हिसाब से इन्वेस्ट किए हुए 12 लाख रुपए की वैल्यू 14.17% CAGR return के साथ हो चुकी होती 25,20,000 रुपए। तो दोस्तों इस तरह से पिछले 10 साल के अंदर मल्टी कैप फंड्स के अंदर SIP ने धीरे धीरे करके इन्वेस्टर्स के लिए वेल्थ क्रिएट की है। और मल्टी कैप फंड्स ने भी 10 साल के अंदर मार्केट्स में कई सारे अप्स एंड डाउन्स देखने के बाद ये रिटर्न जनरेट करके दिया है। चलिए अब देखते हैं best multi cap mutual fund scheme जिन्होंने पिछले 10 साल के अंदर इन्वेस्टर्स को काफी अच्छा रिटर्न जनरेट करके दिया है। और इन multi cap mutual fund schemes के नाम है SBI focused equity fund, Mirae Asset India equity fund. अगर आप Mirae Asset India equity fund के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन को क्लिक करके इस वीडियो को एक बार जरूर देख लें। इसके बाद है Reliance Multicap Fund, Franklin India focused equity fund, Reliance focused equity fund, ICICI Prudential multi cap fund, Aditya Birla Sun Life equity fund, Principal multi cap fund और SBI Magnum multi cap fund. इनके अलावा दो और मल्टी कैप फंड्स हैं जिन्होंने 5 साल कंप्लीट कर लिए हैं और पिछले 5 साल के अंदर अपने इन्वेस्टर्स को काफी अच्छा रिटर्न जनरेट करके दिया है। इन स्कीम्स के नाम है Kotak Standard Multicap Fund और Parag Parikh long term equity fund. इन दोनों मल्टी कैप फंड्स के बारे में भी अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक प्रोवाइड कर दी है। दोस्तों इन सारे मल्टी कैप फंड्स में से Parag Parikh long term equity fund मेरा सबसे फेवरेट फंड है। चलिए अंत में बात करते हैं कंक्लूजन के बारे में और जानते हैं कि विराट कोहली के इस परफॉर्मेंस से इन्वेस्टमेंट में हमें क्या सीख लेनी चाहिए। दोस्तों विराट कोहली को इतनी बड़ी सक्सेस 1 या 2 साल में नहीं बल्कि पूरे 10 साल के बाद हासिल हुई है। ठीक इसी तरह से हम भी म्यूचुअल फंड इन्वेस्टिंग से 1 या 2 साल में वेल्थ क्रिएट करके अमीर कभी नहीं बन सकते। Give time to your SIP and get better returns. दोस्तों हमें म्यूचुअल फंड इन्वेस्टिंग के अंदर भी इसी तरह की वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है जिस तरह की वॉलेटिलिटी हमें कोहली के करियर में देखने को मिली। Always remember that volatility is the part of success, let's accept it. और अंत में विराट कोहली की तरह ही कंसिस्टेंसी और पेशेंस की मदद से हम भी हमारे इन्वेस्टमेंट को ग्रो कर सकते हैं, जिसके लिए you need to be on pitch to get better returns. और दोस्तों वादे के मुताबिक अंत में आप सभी के लिए दिवाली गिफ्ट ये है कि अगर आप भी अपने लिए म्यूचुअल फंड इन्वेस्टिंग से एक बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं तो आज ही अपना म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करिए 100% फ्री डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स के अंदर Kuvera की मदद से। JHILS के सारे व्यूअर्स के लिए Kuvera की तरफ से एक स्पेशल ऑफर है। नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने पर आपको मिलेंगे 200 कॉइन्स एब्सोल्युटली फ्री।
जिनको यूज करके आप Kuvera के एडवांस्ड फीचर्स को अनलॉक कर सकते हैं और फिर अपनी पूरी फैमिली का पोर्टफोलियो एक ही जगह पर ट्रैक कर सकते हैं, एज वेल एज इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। और इसी के साथ आप म्यूचुअल फंड्स के रेगुलर प्लान से डायरेक्ट प्लान में भी स्विच कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये दिवाली गिफ्ट और आज की ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक करके ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कर दीजिए। और JHILS के सारे मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि मैं आप सभी के लिए इसी तरह की इंटरेस्टिंग, इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियोस लाता रहता हूं और हमेशा लाता रहूंगा। तब तक के लिए keep educating yourself, happy investing, जय हिंद।